नमस्कार, आपका बहुत स्वागत है और आप देख रहे हैं Prathamesh Jyotish channel. ank Shastra एक गुण प्राचीन अध्ययन है जो कि प्रत्येक व्यक्ति को उसके व्यक्तित्व, नियति और उद्देश्य की व्याख्या करने वाली संख्याओं का एक अनूठा व्यक्तिगत सेट प्रदान कर सकता है। जिन व्यक्तियों का जन्म किसी भी महीने की 3, 12, 21 या फिर 30 तारीख को हुआ है, उनका मूलांक 3 होगा। मूलांक 3 का स्वामी ग्रह बृहस्पति है, जो सभी ग्रहों का गुरु है। मूलांक 3 वाले व्यक्ति बड़े स्वाभिमानी होते हैं, किसी के आगे झुकना इन्हें पसंद नहीं होता। ये किसी का एहसान लेना पसंद नहीं करते, इन्हें किसी का बेवजह हस्तक्षेप भी अपने जीवन में पसंद नहीं आता है। इस मूलांक वाले व्यक्ति साहसी, वीर, शक्तिशाली, अविचल, संघर्षशील, श्रमजीवी तथा कष्टों से हार न मानने वाले होते हैं। मूलांक 3 नए साल के राशिफल की बात करें तो 2023 आपके लिए अच्छा साबित होगा। प्रोफेशनल लाइफ, करियर लाइफ और पढ़ाई के क्षेत्र में भी अच्छे परिणाम आपको हासिल होंगे। इस वर्ष आपको लाभ प्राप्त करने के कई नए अवसर हाथ लगेंगे। तो आइए जानते हैं कि मूलांक 3 के लिए ये साल कैसा रहेगा। इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल, चैनल Prathamesh Jyotish को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए ताकि हर वीडियो सबसे पहले आपको प्राप्त हो। अब हम करियर की बात करें तो करियर के क्षेत्र में ये साल काफ़ी अच्छा साबित हो सकता है। नया व्यापार शुरू करने का आप विचार कर रहे हैं तो ये वर्ष आपको अच्छी सफलता मिलेगी। इस साल आप बिजनेस से जुड़े हुए कुछ जरूरी फैसले ले सकते हैं। हालांकि इस साल पार्टनरशिप के कामों में विशेष सावधानी आपको बरतनी होगी। साथ ही व्यापार में भी किसी विपरीत लिंग का हस्तक्षेप धन हानि या फिर कोई बड़ा नुकसान आपको दे सकता है। अगर आपकी आर्थिक स्थिति की बात करें तो mulank 3 वालों के आय में वृद्धि के योग मजबूत बनते हुए नजर आ रहे हैं। अपने कार्यों में फोकस रखने की आपको आवश्यकता होगी। इस साल मानसिक तनाव में थोड़ी वृद्धि हो सकती है, लेकिन आर्थिक स्थिति आपकी मजबूत बनेगी। साथ ही ध्यान रखें कि शॉर्टकट ना अपनाएं, अन्यथा धन हानि आपकी हो सकती है। वहीं धन आगमन की बात करें तो आवश्यक होने पर आकस्मिक धन लाभ हो सकता है। इस साल आपको धन में वृद्धि देखने को मिलेगी। आपको अपनी मेहनत का पूर्ण फल प्राप्त होगा। आर्थिक स्थिति आपकी अच्छी रहेगी। आपकी लव लाइफ की बात करें तो mulank 3 वाले जो लोग शादीशुदा हैं उनका अपने पार्टनर के साथ संबंध कुछ बिगड़ सकता है। पर्सनल लाइफ में परेशानियां आ सकती हैं।
प्रेम करने वालों के लिए प्रेम विवाह में अभी देरी बनी रह सकती है। वही अच्छी बात यह है कि इस वर्ष के अंतिम दिनों में आपको अपने प्रेमी या फिर प्रेमिका का हाथ थामने का मौका मिल सकता है। यदि आप अपने रिश्तों को बनाए रखना चाहते हैं तो अपने पार्टनर को स्पेस जरूर दें। किसी भी तरीके की गलतफहमी से आपको बचना चाहिए। एक दूसरे पर भरोसा बनाए रखें। अगर आपके स्वास्थ्य की बात करें तो मूलांक 3 के जातक ये साल स्वास्थ्य की दृष्टि से मध्यम रहेगा। वर्ष 2023 के मध्यम में आपको स्किन एलर्जी परेशान कर सकती है, इसलिए तेज और अधिक मसालों का प्रयोग ना करें। इसी के साथ आपको किसी विषय को लेकर मानसिक तनाव हो सकता है, इसलिए आपको अध्यात्म का सहारा लेना चाहिए जिससे कि आपको मानसिक शांति मिलेगी। 2023 की बात करें तो 3 अंक को अपनी पर्सनल लाइफ में कुछ कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है। वहीं प्रोफेशनल लाइफ, करियर और पढ़ाई में आप अच्छे परिणाम हासिल करेंगे। इस वर्ष आपको विशेष अवसरों का आप लाभ उठा सकते हैं। इस दौरान आपकी पर्सनल लाइफ तनावपूर्ण या फिर परेशान करने वाली हो सकती है, लेकिन आप सब कुछ अच्छी तरीके से मैनेज करने में सक्षम होंगे। आपके लिए फरवरी, मई और नवंबर का महीना अच्छा साबित होगा और आपको इस अवधि में विवाह से जुड़े हुए मामलों में सकारात्मकता देखने को मिलेगी। इन महीनों के दौरान कुछ बड़े निर्णय भी लिए जा सकते हैं, क्योंकि मूलांक 3 वाले लोगों को अनुकूल समय के से लाभ प्राप्त हो सकता है। कुल मिलाकर ये साल आपकी पर्सनल लाइफ में कुछ कठिनाइयों को छोड़कर अन्य मामलों में काफी अच्छा साबित होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अब मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।